आज हम इसमें देखने वाले हैं जो पुराना पेपर है उसके बारे में। तो इसमें कोई खास चीज आप देखेंगे, मतलब सिंपल सा है प्रश्न को जिस तरीके से पूछा गया है। पहले पहल हमने शायद पेपर एक डिस्कस किया था, वो दूसरा वाला पेपर किया था जो अलग शिफ्ट का था, तो ये दूसरी शिफ्ट का है जिसको हम अभी देखने वाले हैं। तो जिन लोगों का भी परसों पेपर होने जा रहा है उनके लिए ये चीज़ हेल्पफुल हो सकती है। कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे पहले के लगभग 40-50 जितने भी प्रश्न आज हमसे डिस्कस होते हैं इसमें, उनको हम करेंगे और इन प्रश्नों को जब आप करेंगे तो आपको लगेगा ये सारी चीजें कहीं ना कहीं आपके पास थी, बस आपने उन तक पहुंचने की कोशिश नहीं की है, ठीक है, या फिर अभी तक आप वहां तक पहुंचे ही नहीं है, ठीक है। जितने भी प्रश्न हैं कहीं ना कहीं उन सब प्रश्नों को हमने मोटे मोटे तौर पर देख लिया है वैसे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या लिखा है देखिए, पहला प्रश्न स्क्रीन पर है कि जीवन में कुछ चीजें कोमल तंतुओं से बंधी रहने पर ही संगठित रहती हैं, जब उन्हें अधिकार की लौह श्रृंखला से बांधने का प्रयत्न किया जाता है तब वे बिखर जाती हैं। तब यहाँ पर आपको याद क्या रखना है, देखिए जितनी भी नीचे की रचनाएं हैं, ये सारी की सारी जो रचनाएं हैं ये आपके पाठ्यक्रम में शामिल हैं। जो लास्ट हमारा यूनिट है देखना, यूनिट टेन, उसमें ये सारे के सारे टॉपिक हैं, ठीक है। एक बात मैंने आपको बताई है देखना कि जो मैंने आपको पहले भी बोला था कि ये जो आपके पास दृष्टि की बुक है ना, वो बड़े काम की बुक है, ठीक है। मैक्सिमम जो कथन आप देखेंगे इस पेपर में थे, ज्यादा से ज्यादा जो है जो दृष्टि वाली यूजीसी नेट की हेल्प बुक है या गाइड बुक जो है, उसके कथनों को आप देखेंगे तो आपको वहां से सहायता मिलेगी, ठीक है। तो ये है क्या भूलूं क्या याद करूं, ठीक है। तो अगर आपने एक बार फिर से मैं कह रहा हूं दिसंबर के लिए भी पढ़ रहे हैं तो एटलीस्ट उस बुक को आप अपने पास जरूर रखें, उसमें आपको चीजें मिलती हैं। और ये वाला प्रश्न उसी बुक में ही आपको मिल जाएगा कि जो क्या भूलूं क्या याद करूं, ये जो रचना रही है देखना ये किसकी रचना है, ये है हरिवंश राय बच्चन की जो आत्मकथा है। और ये आत्मकथा का इसका कौन सा भाग है, पहला भाग है। उसकी आत्मकथा कितने भागों में थी, चार भागों में संकलित रही है, ये बात भी आप सब लोग जानते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना ये वाला आ, मतलब इनका जो आत्मकथा है, मतलब आपको अपने पाठ्यक्रम से इधर उधर जाना ही नहीं है, है ना, और चीजें देखनी ही नहीं है। तो यहाँ पर तो सारे के सारे क्वेश्चन ही पाठ्यक्रम से ही थे, मतलब जो विकल्प थे, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। पहला था क्या भूलूं क्या याद करूं, दूसरा भाग था नीड का निर्माण फिर, और तीसरा भाग इसका आता है बसेरे से दूर, और लास्ट आता है दस द्वार से सोपान तक, दस द्वार से सोपान तक। इस तरीके से चार भाग थे ना इसके। आवारा मसीहा आप सब लोग जानते हैं किसकी रचना है, शरदचंद्र का इसमें जीवन बताया गया है जो आपका विष्णु प्रभाकर रहे हैं उनके द्वारा। एंड संस्कृति के चार अध्याय, ये भी महत्वपूर्ण कृति है देखना, और आप खुदरी भी, इनको याद रखिएगा। दूसरा प्रश्न क्या है यहाँ पर, दूसरा प्रश्न है यामिनी भाषा छोड़ आगरे की बोली में कह इन्होंने कहा। बहुत ही मतलब आसान सा क्वेश्चन था ये, और ये आपने पीजीटी में भी पढ़ा था, अगर पीजीटी की क्लासेस अच्छे से लगाई होती तो बेसिक चीजें तो वहीं से निकल जानी थी। पांडे एंड पांडे वाली बुक में भी आपको ये चीज मिलेगी, वहां पर ये क्या कहते हैं देखना कि इन्होंने यामिनी भाषा को छोड़ने की बात कही थी प्रेम सागर में। अब प्रेम सागर की रचना किसने की थी? लल्लू लाल ने। अब यहाँ पर दूसरा प्रश्न आपको क्या बनेगा कि ये बात इन्होंने कहाँ पर कही थी? प्रेम सागर में कही थी। और प्रेम सागर ने इन्होंने आगरे की बोली यानी कि खड़ी बोली हिंदी, तो खड़ी बोली नामकरण सबसे पहले जो है प्रेम सागर में ही हुआ है, ये बात भी आप ध्यान में रखेंगे। तो खड़ी बोली नामकरण करता कौन है? ये लल्लू लाल है, ठीक है। ये पांडे वाली बुक से प्रश्न रखा गया था, ठीक है। और ये दृष्टि में भी मिल जाएगा आपको ये प्रश्न, ठीक है, उसमें भी आइए। उसके बाद आता है देखिए तीसरे नंबर पर जो प्रश्न है, स्त्रियों का भाग्य पुरुषों की प्रसन्नता और उनके निर्णय पर ही आश्रित है। प्रस्तुत कथन किस उपन्यास से उद्धृत है? ये उपन्यास हमने अभी दो तीन दिन पहले ही पढ़ा था, देखना, ये है झूठा सच। यहाँ पर भी देखिए जितने भी आपके उपन्यास है ना, सारे के सारे पाठ्यक्रम में ही है। मतलब आपको करना क्या है, उपन्यासों को अच्छे से पढ़ना है, ये बताया गया है, ठीक है। ये भी आपको दृष्टि की बुक में दिया हुआ है, बनाया हुआ है। मैंने आपको लिखवाया नहीं था शायद, क्योंकि जो जो कथन उसमें है वो कम ही मैंने रखे हैं आपको कि उनको आपके बीच में रखा जाए, ठीक है। तो दृष्टि की बुक में आपको ये कथन मिलेगा, ली है तो ठीक है। सीता लास्ट टाइम इसको एक बार ले लीजिए, ले लीजिए का मतलब है कि पढ़ लीजिए इसको, बाकी दिसंबर के लिए भी आप जो है उसका सहारा लेके रखिए, ठीक है। लेकिन कई बार क्या होता है कि हम सिर्फ उसके ही भरोसे बैठ जाते हैं, तो वो नहीं करना है। आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ प्रश्न जो है वो और भी हैं जो आपको सिर्फ दृष्टि से ही नहीं रहेंगे, बल्कि उसके लिए आपको ये डॉक्टर नगेंद्र को भी पढ़ना पड़ेगा, आपको जो है हिंदी साहित्य का इतिहास शुक्ल का भी देखना पड़ेगा। लेकिन अगर एक ही बुक है आपके पास अभी फिलहाल, तो इस बुक को आप ले सकते हैं, ये मैं कह रहा हूं साथ में, ठीक है। तो झूठा सच में ये किसका कथन था देखना, ये तारा का कथन है और ये इसका स्वागत कथन है। आप ऐसे करके भी पूछा जा सकता है आपको कि किसने किसको ये कहा है, तारा का स्वागत, मतलब अपने आप से ही ये कथन इसमें कहती है, ठीक है। फिर इसके बाद आता है देखिए सूरदास का एकमात्र अस्त्र क्या है? प्रेमा प्रेमातिरेक है, जबकि नंददास का अस्त्र है युक्ति और तर्क। तो ये हम सब लोग जानते हैं, देखना नंददास क्या बोलता है कि, कि जो आपका ये कौन रहे, आ, मतलब कि जो सूर है उसका अस्त्र ये मानता है प्रेम और प्रेम का अतिरेक करना, ठीक है। नंददास का अस्त्र क्या है? युक्ति और तर्क है, ठीक है। ये कौन कह रहा है? ये जो बात आती है आगे भी लिख रहा है देखना कि फिर भी नंददास की रचनाओं में अपना मोहक सौंदर्य है। तो नंददास के संदर्भ में था ये, ना कि जो आपका आवाज नहीं आ रही है, बनीता कह रहे हैं आवाज नहीं आ रही है, नहीं आ रही है क्या? यहाँ पर डीजे भी लगा हुआ है, अभी ठीक है? सीता तो कह रहे हैं कि ठीक आ रही है, यामिनी भी कह रहे हैं कि ठीक आ रही है। तो अगर नहीं आ रही है तो रिजॉइन करके देखिए, शायद वो क्लास से लेफ्ट भी हो गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बताया गया है देखना, दूसरी चीज क्या है यहाँ पर, ये बोल रहा है कि ये प्रस्तुत कथन किस आलोचक का है। तो नंददास के संदर्भ में ये कथन था, ये आपको याद रखना है कि ये था हजारी प्रसाद द्विवेदी का। ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी इसको कहते हैं। तो यहाँ पर कहने का अभिप्राय क्या है, आपको हजारी प्रसाद द्विवेदी का ग्रंथ भी देखना पड़ेगा, या हजारी प्रसाद द्विवेदी ने जो बात कही है उसको भी थोड़ा बहुत देखना पड़ेगा। ठीक है, हिंदी साहित्य उद्भव और विकास। ठीक है, साथ ही साथ आप देखते हैं कि सूरदास का एकमात्र जो अस्त्र है प्रेमातिरेक, ये याद रख लेना, आपको इतना सा ही प्रश्न पूछा जा सकता है देखना। ठीक है, हो सकता है ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार सूरदास का प्रेम क्या है, सूरदास का अस्त्र किसको माना गया, प्रेमातिरेक को, युक्ति और तर्क को, या फिर सौंदर्यात्मकता को। तो यहाँ पर याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका प्रेमातिरेक। ठीक है, दूसरी तरफ ये जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल रहे हैं, इन्होंने तो बहुत सारे कथन इसके बारे में कहे थे देखना। इन्होंने कहा था कि नंददास को इसने जड़िया की संज्ञा दी है। ठीक है, बाकी शुक्ल का जो इतिहास है उसमें आप इसको पढ़ सकते हैं। फिर यहाँ पर अगला जो नाम है ये है आपका रामकुमार वर्मा। जो रामकुमार वर्मा है इन्होंने भी सूरदास के बारे में एक बात कही थी देखना। ये कहते हैं कि मतलब <clears throat> जो आपका सूरदास ने सॉरी नंददास के बारे में इसने क्या कहा, आ, मतलब इसने बोला कि शब्दों को इसने इस प्रकार से जड़ा है, बोला तो इसने भी भाई कि सजाए हुए हैं, इसने इस प्रकार से सजे हैं मानो जैसे किसी रत्न को इसमें जोड़ दिया हो, इसने रत्न को जड़ दिया हो। ठीक है, तो इसने रत्न को जड़ने की बात की है कि ये शब्दों को जब साधते हैं या शब्दों को रखते हैं तो ऐसा लगता है मान लीजिए कोई रत्न रखा गया हो। ठीक है, तो इसने बोला रत्न, याद रख लेना, रत्न जड़ने की बात की है इसने। इसने बोला जड़िया शुक्ल ने। ठीक है, और इसने क्या बोला हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, इसने कहा कि नंददास का अस्त्र है युक्ति और तर्क। ये प्रश्न सिर्फ बीच से ही देखना था, पहले आपको सिर्फ उलझाव के लिए था, इसलिए बहुत सारे लोग लोगों ने इसको आचार्य रामचंद्र शुक्ल ही किया है। इसके बाद एक निबंधात्मक कृति रही है, यहाँ पर देखना, पांचवें नंबर पर प्रश्न देखिए, निबंधात्मक कृति है सुतापराधी जनकस्य दंड, इसके रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर इस प्रश्न के जो रचनाकार हैं ये हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इनके निबंध पूछे गए थे, तो यहाँ से आपको कोई सिंपली ऐसे निबंध वगैरह ही पूछा गया है देखना, मतलब एक रचना पूछी गई है जिसको आपको बताना था। ठीक है, तो इसलिए इसको भी आप एक बार देखिएगा कि जितने भी आपके प्रमुख नाम हैं इन्हें आप एक बार जरूर देखिएगा। नहीं सॉरी, हजारी प्रसाद द्विवेदी नहीं, महावीर प्रसाद द्विवेदी होगा, गलत कर दिया, ये महावीर प्रसाद द्विवेदी होगा इसका कथन। ठीक है, एंड महावीर प्रसाद द्विवेदी के बारे में आपको और भी याद रखने लायक चीजें हैं देखना कि इसके जो निबंध रहे हैं इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट था वैसे जो महत्वपूर्ण माना जाता है संपत्ति शास्त्र, और इसके साथ साथ एक और रहा है इसका देखना रसज्ञ रंजन, ठीक है, इसमें जो है इनके निबंध संकलित थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो सुतापराधे जनक से दंड है ये भी इनका एक निबंध रहा है, निबंधात्मक कृति जो उसके अंदर की है, ठीक है। अभी आवाज आ रही है बनीता? अभी ठीक है मेरी आवाज? हम्म, बाकियों को आ रही है? ओके चलिए ठीक है, आनी चाहिए। आगे क्या कहते हैं देखिए सिक्स नंबर पर छठा जो प्रश्न है, उन्होंने रचना नैपुण्य का भद्दा प्रदर्शन नहीं किया और न शब्द चमत्कार इत्यादि इत्यादि के खिलवाड़ में वे फंसे हैं। उनकी भाषा, उनकी सी भाषा की सफाई और किसी कवि में भी हमें देखने को नहीं मिलती है। शुक्ल जी का यह कथन किसके विषय में है? अगर आपने यहाँ पर भी पीजीटी की क्लासेस में देखा होता तो ये वाला कथन भी हमने डिस्कस किया हुआ है देखना, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, शुक्ल वाणी में भी ये चीज आपको मिलेगी। तो शुक्ल का इतिहास पढ़ना भी जरूरी है। तो शुक्ल का ये कथन है, इसको आप याद रखिएगा। लेकिन ये किसके संदर्भ में कहा गया था? ये गोस्वामी तुलसीदास जी के संदर्भ में कहा गया है। और इसके बारे में हम आज ही पीजीटी की क्लास में पढ़ भी रहे थे कि ये वाला कथन जो है वो एग्जाम में आपको यूजीसी में पूछा है और ये अभी लास्ट टाइम का जो पेपर था उसी में ये बात रही है। तो यहाँ पर देखिए कोई भी मतलब ऐसी बुक नहीं थी जिसको आपने अभी नहीं पढ़ा है। बुक का मतलब है कि आपको हर एक प्रश्न जो है वो कहीं ना कहीं मिल जाना था, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, निम्न में से मानस का हंस जो उपन्यास रहा है देखना, इसका पात्र जो है वो कौन नहीं है। तो इसमें जो देखिए मैना कहारिन है, रत्ना है, हंसा है, ये जो है इसके मुख्य पात्र हैं, लेकिन मुख्य नहीं मतलब जो पात्र हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर राजा भगत जो है वो इसमें नहीं है, ठीक है। तो पात्रों से संबंधित प्रश्न भी पढ़ना है, मानस का हंस भी आपके पाठ्यक्रम में शामिल रचना रही है, ठीक है। तो इसको आप याद रख सकते हैं। बहुत ही ज्यादा इधर उधर नहीं पूछा है, बिल्कुल आपको आपके सिलेबस के साथ ही रखा गया है, कोई और जाने की जरूरत नहीं है। यदि श्रद्धा और मनु अर्थात मनन के सहयोग से मानवता का विकास रूपक है तो भी बड़ा ही भावमय और श्लाघ्य है। यह कथन कामायनी के संदर्भ में किसका है? तो ये जयशंकर प्रसाद ने इसके आमुख में कहा है। आमुख यानी कि भूमिका में कहा है, देखना ये, इसको याद रखिएगा। देखिए आपको बेकार में नीचे नाम दे दिए गए और हमें लगा कि ये बहुत ज्यादा डिटेल क्वेश्चन है, लेकिन जितनी भी रचना है ना उनकी भूमिकाओं को आप एक बार जरूर पढ़िएगा। भूमिकाएं जो है वो जरूर पढ़नी है, क्योंकि वहां पर आपको कई बार ऐसा भी मिलता है कि वो किस पत्रिका में है या फिर इसमें कौन सी नई बात है। जैसे आपने परीक्षा गुरु के बारे में पढ़ी कि वो नई चाल की पुस्तक उसने स्वयं पहले कहा था, ठीक है, पहले उसमें देखा कि उसमें भाषिक कुछ अशुद्धियां रही हैं। तो भूमिकाएं पढ़ना जो है वो हर एक रचना की जरूरी है। आपने देखा कि इससे पहले वाले जो पेपर में आपका मैला आंचल की भूमिका से एक प्रश्न पूछा गया था। तो यहाँ पर ये बात जो है इसने इसकी भूमिका में कही है, तो दो तीन पेज, पेजेस में इसकी भूमिका है, देखना, उसे आप एक बार जरूर देखिएगा, ठीक है। ये बात हो गई। चलिए आगे देखते हैं फिर इसके बाद अगला क्या है प्रश्न। ये पीडीएफ आपको अच्छे से शो हो रही है या नहीं हो रही है? हम्म, पीडीएफ दिख रही है सबको?
अक्षर इसके ना जूम करके दिख रहा है।
आप अपने एंड से जूम कर सकते हैं, आप इसको जूम कर
जूम करके दिख रहा है सर।
हाँ, अपनी साइड से आप इसको जूम कर सकते हैं, ये आपके पास इसमें ऑप्शन रहेगा, ठीक है। तो इसको आप देखिए, है ना, थोड़ा इसको जूम कीजिएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर कामायनी की, अच्छा ये प्रश्न तो हो गया, जयशंकर प्रसाद ने ये बात कही थी, देखना कामायनी की कथा दृष्टि के विषय में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित कथनों पर विचार करना था आपको। अब निम्नलिखित कथनों पर विचार करने की बात यहाँ पर की गई है, तो यहाँ पर आप क्या ध्यान रखेंगे, इसमें लिखा गया है देखना, प्रयोगवाद का अधिक ध्यान कला केंद्रित था। बिल्कुल सही बात है, मतलब आपको देखना है कि इनमें से कौन से सही हैं, कौन से इसमें गलत थे, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो बात कही गई है देखना कि प्रयोगवाद था वो ध्यान था कला पर, तो इसीलिए इसको शैलीगत विद्रोह भी कहा गया था ना डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा। तो ये बात तो बिल्कुल सही है कि मतलब इन्होंने एक नए तरीके से लिखने की बात कही थी। फिर आगे ये दूसरी तरफ क्या कहते हैं कि जो आपका प्रगतिवाद और प्रयोगवाद था, इसके द्वंद्व से नई कविता तथा साहित्य के अन्य रूप सामने आए। ये भी बिल्कुल सही बात है, क्योंकि हमने प्रयोगवाद और नई कविता तो हमने एक साथ ही पढ़ी थी। प्रयोगवाद में सामाजिक समस्याओं को नजरअंदाज नहीं किया गया है। यस, सामाजिक समस्याओं को यहाँ पर नजरअंदाज किया गया है। तभी आप देखते हैं कि इसकी जो मुख्य विशेषता है वो सामाजिकता नहीं थी, वो व्यक्तिकता थी, निराशावादिता यहाँ पर रही, ठीक है, अति यथार्थवाद वहां पर रहा, ठीक है। तो ये चीज आप यहाँ पर इसमें थोड़ा सा याद रखेंगे कि सामाजिक समस्याओं को इसमें नजरअंदाज करने की बात की गई है। यहाँ पर जो विकल्प नंबर एक और दो हैं ये बिल्कुल सही थे, ठीक है, इसको याद रखना है देखना। यानी कि प्रयोगवाद के बारे में जो सामान्य सी इसकी विशेषताएं हैं जिनके बारे में हमने पहले जाना, उन्हीं को याद रखना है। और ये भी आपने पीजीटी में भी पढ़ा है, एलटी टेट से भी पढ़ते आ रहे हैं आप इस चीज को, लेकिन यहाँ पर प्रश्न को थोड़ा सा देखिए लंबा करके पूछा गया था, तो इसलिए हम थोड़ा सा इसको मतलब गलत करने की फिराक में रहते हैं कि भाई जल्दबाजी में इसको कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, क्या लिखता है यहाँ पर, क्या खाकर मोटे हुए हो? मोटे तो वे होते हैं जिन्हें न ऋण की सोच हो न मर्जाद की चिंता।
सौ की, सौ को दुबला करके तब कोई एक मोटा होता है, यह मोटा होना तो बेहयाई है। सुख तो तब है जब सब मोटे होवे। मोटे होने का मतलब है यहाँ पे सबका विकास हो, सबका कल्याण हो, ठीक है। यह कथन किस उपन्यास से उद्धृत है? तो ये है आपका जो गोदान नामक उपन्यास है, देखना उसका ये कथन है और ये होरी का कथन है, इसको भी याद रखिए। होरी किससे कहता है? ये हीरा से कहता है। यहां पर भी आपको दृष्टि की बुक में ये कथन जो है वो मिलेगा। बिल्कुल लास्ट वाले में देखना, जहां पर गोदान उपन्यास के जो अंतिम जैसी पंक्तियां हैं ना, मतलब प्रमुख जो उद्धरण रखे हैं इस उपन्यास के, वहां पर आप इसको देखेंगे तो डेफिनेटली आपको ये जो कथन है ये भी उसमें मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा होगा देखना अभी तक, तो आप इसको एक बार जरूर देखिए इसमें, है ना, उसमें मिलेगी आपको ये वाली पंक्ति। और यहाँ पर और भी पंक्तियां देखना जो बड़ी महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं, जिनके बारे में आपको थोड़ी थोड़ी चीजें पता होनी चाहिए कि ये किसकी है। और यहाँ से हमेशा प्रश्न पूछते हैं, ठीक है। गोदान से आपको हर प्रकार से प्रश्न जो है वो पूछा ही पूछा जाता है, तो इसलिए इस उपन्यास को पढ़ना जरूरी है, इसके पात्रों को पढ़ना जरूरी है, इसके कथनों को पढ़ना जरूरी है, ठीक है। ये ये आ सकता है आपको देखना पेपर में फिर से, ठीक है, लगातार आ रहा है यहाँ पर इस उपन्यास से। और ये भी देखिए सारे ही उपन्यास पाठ्यक्रम में शामिल है। सॉरी, यहाँ पर मैं बलचनमा नहीं है। बलचनमा किसकी रचना है वैसे? इसकी तरफ नहीं जाना था आपको ये अभी। बलचनमा है नागार्जुन की कृति, ठीक है। तो मैलांचल आपका बंटी और गोदान ये आपके पाठ्यक्रम में थे। बी आपका ऑलरेडी बाहर निकल जाएगा क्योंकि ये हमारे पाठ्यक्रम में नहीं था। दुख सबको मांझता है, ये तो बहुत ही फेमस पंक्ति है, ठीक है। इसमें तो याद रखने की जरूरत ही नहीं थी कि ये किसकी है, है ना। नदी के द्वीप नामक इनका काव्य संग्रह है, उसमें इनकी रचना ये पंक्ति ये संकलित थी, ठीक है। अज्ञेय की दुख सबको मांझता है, ठीक है, ये आपने पढ़ी होगी ये पंक्ति देखना। और ये भी आधुनिक कालीन या जो आप देखते हैं कि आपका जो प्रयोगवादी कवि हैं उनकी ये उनसे प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। और ये भी प्रसिद्ध है देखना, धर्मवीर भारती दूसरा सप्तक में रहे हैं, मुक्तिबोध जो है ये तार सप्तक में थे, अज्ञेय भी तार सप्तक में है, और शमशेर बहादुर सिंह दूसरा सप्तक के जो प्रसिद्ध नाम है उनसे ही पूछा गया है। और मैंने बताया भी था आपको देखना, पीजीटी की क्लास में भी बोला था कि आपको जो है जो मुख्य मुख्य नाम है, मुख्य मुख्य जो आपके उपन्यासकार हैं, इनको ही देखना है, ठीक है। इनको देखिए आप एक बार, है ना। ये हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? इसमें कोई संदेह नहीं कि ये भी आपने पीजीटी में पढ़ा है, ये तो आपको किसमें, पांडे वाली बुक में भी मिल जाता है ये कथन। कोई संदेह नहीं कि इन्होंने ठीक मौके पर, इन्होंने कहा मत की जगह आना है सिर्फ कबीर, और हो गया आपका पूरा का पूरा, ठीक है, दैट्स इट. और ये कथन किसका है? ठीक है, चलिए ये बता दीजिए।
रामचंद्र शुक्ल।
हाँ, रामचंद्र शुक्ल का कथन है, तो इसमें भी कोई भी गलती की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए थी। आसान सा क्वेश्चन था देखना, ठीक है। अभी तक देखिए हमने 12 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, उसमें से लगभग लगभग सारे ही क्वेश्चन ऐसे थे जो कहीं ना कहीं आपने पढ़े हुए होने चाहिए थे अगर आप नेट के पेपर के पर्पज से जा रहे हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है तेरहवां, हिंदी में रीति का प्रयोग साधारणतः लक्षण ग्रंथों के लिए ही होता है। जिन ग्रंथों में काव्य के विभिन्न अंगों का लक्षण उदाहरण सहित विवेचन, आगे क्या लिखता है ये, होता है, उन्हें रीति ग्रंथ कहते हैं, ठीक है। ये बात किसने कही थी? रीति काव्य की भूमिका डॉक्टर नगेंद्र, इसने कहा था, ठीक है। ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण है देखना, और साथ ही साथ याद रखेंगे कि जो डॉक्टर नगेंद्र है इन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास, इसमें ये बात कही थी, इसको याद रखिएगा। और डॉक्टर नगेंद्र ने रीतिकाल के ऊपर एक संपूर्ण ग्रंथ भी लिखा है, रीति काव्य की भूमिका, उसको भी आप याद रखिएगा। तो रीति ग्रंथों की बात कौन कर रहा है? डॉक्टर नगेंद्र। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र क्यों जरूरी है? क्योंकि इसने रीतिकाल को तीन धाराओं में विभक्त करने का काम किया था, ये बात याद रखनी है आपको, महत्वपूर्ण नाम है। शुक्ल ने भी रीतिकाल के बारे में महत्वपूर्ण बातें कही हैं, लेकिन हजारी प्रसाद द्विवेदी से इतना कोई महत्वपूर्ण प्रश्न आपको नहीं बनता है। लेकिन यहाँ पर इस प्रश्न का जो आंसर होना था ये होना था डॉक्टर नगेंद्र। चलिए अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न आता है, शेखर एक जीवनी ऐसी विदेशी कलम है जो देश में बेमौसम लगाई गई है, यह कथन किस आलोचक का था? ये आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास जो डॉक्टर बच्चन सिंह का है, मैंने पहले भी बोला था ना, और इसकी पीडीएफ भी मैंने आपको दी थी कि इसको पढ़ना, इससे आपको कथन मिलते हैं। अब देखिए इस वाले पुस्तक को भी रखिए, और बच्चन सिंह की दो रचनाएं हैं, दूसरा साहित्य, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास, दोनों को देखना है आपको। हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास और आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास, ठीक है, आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास, ये बात इन्होंने इसमें कही है। शेखर एक जीवनी के संदर्भ में डॉक्टर बच्चन सिंह ने ये आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास में ये बात कही थी, ये बात आप याद रखिएगा। अब देखिए सिर्फ और सिर्फ शुक्ल को ही फोकस नहीं किया जा रहा है देखना। पहले क्या होता था कि अगर आपने देख लिया कहीं पर कि शुक्ल आया है तो शुक्ल को लगा देते थे हम, लेकिन अब बाकी जो आलोचक हैं उनके बारे में भी पूछा जा रहा है, ठीक है। डॉक्टर नगेंद्र और बच्चन सिंह दोनों ही नाम बड़े नाम है देखना, इनको याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, ये तो आसान सा प्रश्न था, मागधी अपभ्रंश से किस आधुनिक आर्य भाषा का विकास नहीं हुआ है? तो मागधी से जो आपकी आर्य भाषा का विकास नहीं हुआ है वो कौन सा होना चाहिए आपका? आ, इसमें आपको
बघेली सर, एक तो बघेली होगा।
बघेली, यस, हाँ यही होना चाहिए इसमें, केवल चार, तो विकल्प नंबर डी, क्योंकि असमिया, उड़िया और जो आपकी बिहारी हैं, असमिया, उड़िया और बांग्ला और बिहारी, ये किससे हैं? ये मागधी अपभ्रंश से निकले हुए हैं। और ये हमने शुरुआत में पढ़ा था, देखना जो डॉक्टर भोलानाथ तिवारी है ना, इन्होंने जो अपभ्रंशों के भेद बताए थे उसमें देखना आपने, और ये पढ़ा है हमने, और ये पांडे वाली बुक में भी दिया हुआ है आपको। पांडे की बुक पृष्ठ संख्या आप आई थिंक 20 के आसपास देख लेना, वहां पर आपको ये मिलेंगे 15 से 20 के बीच में, वहां पर आपको ये पूरा का पूरा मिल जाएगा कि मागधी अपभ्रंश से कौन कौन से निकली, बिहारी, असमी, असमिया, उड़िया, बांग्ला, ये उससे निकलती हैं, ठीक है। और बिहारी के अंतर्गत ही आगे क्या आती है आपकी भोजपुरी, मगही, ठीक है, याद रखिएगा इसको। जबकि बघेली जो आती है ये किसके अंतर्गत आती है, अर्धमागधी अपभ्रंश से निकली है ये। बघेली के साथ साथ वहां पर और कौन है, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, यानी कि जो पूर्वी हिंदी, ठीक है।
छत।
तो ये वाला प्रश्न भी आपने कहीं ना कहीं पढ़ा है, इसको भी हम पीजीटी की क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं देखना, और यहां से हमेशा प्रश्न आता ही आता है। फर्स्ट यूनिट से 9-10 क्वेश्चन आए थे पिछले वाले पेपर में देखना, तो इनको आप एक बार ध्यान से देखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, घनी रात बादल रिमझिम है, दिशा मूक निस्तब्ध वनांतर, व्यापक अंधकार है सिकुड़ी सोई नर की बस्ती भयंकर। तो ये वाली जो पंक्ति है ये मुक्तिबोध की पंक्तियां हैं और इनकी अंधेरे में नामक कविता से है, तो ये अंधकार से ही याद रख लेना था, क्योंकि इन्होंने अपने साहित्य में अंधेरा शब्द का इस्तेमाल ज्यादा किया हुआ है, ठीक है, इसको आपने याद रख लेना है। ओके, तो ये भी डायरेक्ट प्रश्न ही रहा यहाँ पर देखिए आपके लिए। तो मैंने पहले कल भी जो मैं बात आपको बता रहा था कि आपको कुछ एक क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जो बिल्कुल आपको क्या है वैसे ही हैं, जो उनकी मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन है, इनको गलत नहीं करना, बस समझ के करना इनको। इसमें टाइम लगा लीजिए, क्योंकि टाइम लगा के ही आपको ये आएंगे। ऐसा नहीं है कि एकदम से देख लिया कि भाई आपको नहीं आता है तो आपने हर कहीं किसी को भी टिक कर दिया, ऐसे नहीं करना है। बिल्कुल इत्मीनान से आराम से इसको कीजिए, डेफिनेटली ये जो है आपको मतलब दिक्कत नहीं आएगी इन प्रश्नों में, है ना। अगला प्रश्न क्या है, प्रत्येक सर्जक या विधाता जीवन के चाहे जिस क्षेत्र की बात हो, विद्रोही और स्वीकारवादी दोनों साथ ही साथ होता है। प्रस्तुत कथन किस निबंध से उद्धृत है? जितने भी आपके निबंध है सारे के सारे पाठ्यक्रम में है देखना। यहाँ पर उत्तरा फाल्गुनी के आसपास ये जो कुबेरनाथ राय का निबंध है इसमें ये कथन रहा है। हालांकि अभी तक हमने इसको नहीं पढ़ा है देखना, लेकिन आपको ये ध्यान भी रखना है कि जो आपके निबंध हैं उनसे भी प्रश्न आया हुआ है, ठीक है। तो निबंधों से हालांकि ज्यादा प्रश्न नहीं है, लेकिन फिर भी हैं प्रश्न कुछ एक, तो इनको याद रखिएगा। ओके, तो कविता क्या, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट निबंध है देखना, इसको भी याद रखिएगा। संस्कृति और सौंदर्य, ये भी बहुत महत्वपूर्ण कृति है, तो एक बार इनको एक बार पढ़ के जाना है आपने, या फिर इनकी मुख्य जो चीजें हैं उनको जरूर देखिए। और मैंने बता दिया कि अगर आप ये भी देखेंगे ना कि जो आपका दृष्टि वाली बुक देखेंगे तो उसमें मिल जाएगी, ठीक है। इसको मैंने देखा नहीं कि वो उसमें पूछी है या नहीं पूछी है, पर एक बार देखना इसको भी, मतलब उसमें रखी है या नहीं रखी है। नेक्स्ट है, नई कविता की प्रवृत्तियों में शामिल नहीं है। अब देखिए नई कविता की जो आपको विशेषताएं हैं या प्रवृत्तियां हैं उनको पूछा गया है। जीवन के प्रति आस्था, बिल्कुल सही बात है, इसमें जीवन के प्रति आस्था है, ठीक है। इसमें दो तत्व प्रमुख हैं, अनुभूति की प्रामाणिकता, बिल्कुल सही बात है। बुद्धिमूलक यथार्थवाद, यस सही है, ये यथार्थ की बात और बुद्धिवाद इसमें है, ठीक है। मानव यह जीवन मूल्यों को पुनर्परीक्षा करता है, बिल्कुल सही बात है। इसमें व्यक्ति का चित्रण वर्गीय चेतना के दायरे में किया गया है, तो ये बात इसमें नहीं है, ठीक है। तो जो व्यक्ति का चित्रण है वो इसमें वर्गीय चेतना, वर्ग चेतना आप सब लोग जानते हैं, शोषक और दूसरा जो आपका शोषित वर्ग है, ये वर्गीय चेतना के दायरे में रहकर कहां पर आता है, ये प्रगतिवाद में आएगा, ठीक है। तो वर्ग चेतना की बात कहां पर है, प्रगतिवाद में है, नई कविता में नहीं है। नई कविता में तो मुख्य विशेषता क्षणवाद है वैसे आप, है ना, उसको याद रखिएगा, ओके। तो ये भी प्रश्न आसान था, बस समझना था इसको। अब अगर समझा होगा तो ठीक है, नहीं समझा होगा तो फिर मुश्किल आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगला है देखिए, हर हिंदुस्तानी की यही हालत है, दो पैसे की जहां किफायत हो वह उधर ही मुंह मारता है, ठीक है। तो ये वाला जो क्वेश्चन है देखिए, ये भी बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखना। ये भी हमारे पाठ्यक्रम में जो शामिल उपन्यास है राग दरबारी, उसी से ही है। अगर तो आपको सिंपली ऐसा ही प्रश्न पूछा जाता है देखना कि यह कथन किसका है, तब आप सिंपली याद रखेंगे कि ये जो है राग दरबारी उपन्यास का है, ठीक है। अब यहाँ पर ये पूछ रहा है कि यह कथन किस पात्र का है, ठीक है, तो ये मास्टर मोतीराम का, तो इसमें विकल्प नंबर सी जो है वो आपका सही होना चाहिए, ठीक है। ये मास्टर मोतीराम जो है ये किससे कहता है ये कथन? अच्छा, आपने अभी इसको नहीं पढ़ा, ठीक है। मास्टर मोतीराम जो है ये अपने शिष्यों को कह रहा है, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा, ओके। नेक्स्ट क्या है, अगला जो प्रश्न है देखिए, क्योंकि वह जिंदा था, क्योंकि वह जिंदा था, जिंदा रहने का मतलब समझते हैं ना आप, लोग भूल गए हैं जिंदा रहने का मतलब, ठीक है। जिंदा रहने का मतलब क्या है कि आप समाज में व्याप्त जो भी चीजें हैं, जो भी बुराइयां हैं, उनसे आप कितना जो है वो मतलब कितना उनका सामना करते हैं। ये आपके पाठ्यक्रम में शामिल उपन्यास जो है वो नहीं था। देखिए ये महाभोज नामक जो कृति है उससे पूछा गया था, जबकि आपका बंटी जो उपन्यास है वो मन्नू भंडारी का हमारे पाठ्यक्रम में शामिल था। तो यहाँ पर पूछा गया कि यह कथन किसका था, तो ये था बिंदा का। तो इसको आप थोड़ा सा ज्यादा पढ़ना, आ, मतलब पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो देखना पड़ेगा कि आपको जो अन्य उपन्यास हैं उनसे भी थोड़े बहुत प्रश्न जो है वो आए हुए हैं, यानी कि ऐसी कृतियां भी हैं जो आपकी बाहर हैं। इसके लिए जो जिस तरीके से हम सेकंड यूनिट पढ़ रहे हैं, देखना सेकंड यूनिट में हमने जो उपन्यास में अभी तक हम पहुंचे हैं, लेकिन जो जो प्रसिद्ध चीजें हैं उसमें भी ऐसा नहीं है कि जो हमारे पाठ्यक्रम में मतलब अलग से दिए हुए हैं तेरह उपन्यास उन्हीं से ही रखा है, मतलब सेकंड यूनिट से ही आपको और भी प्रश्न बनते हैं, तो वो भी देखने पड़ेंगे साथ साथ में, लेकिन ज्यादा नहीं है वो, उसमें आपको सिर्फ थोड़ी थोड़ी चीजें पूछनी पूछी जाती हैं। जैसे लास्ट टाइम भी, लास्ट क्लास में भी बनी था हमने ये सवाल भी किया था कि क्या वही कहानियां पढ़नी है। वैसे तो मुख्य रूप से वो तेरह ही है, उनके बारे में विस्तार से देखना है, लेकिन अगर इस तरीके का प्रश्न और भी आ जाए तो वहां पर आपको थोड़ा सा ध्यान ज्यादा देना पड़ेगा, जो बहुत ज्यादा जरूरी चीजें हैं मतलब। ओके, मेरी बात नहीं मानता तू पीछे पछताएगा, कभी संकट पड़े तो तुझे तो मुझे याद करना, यह संवाद किस नाटक का है? ये तो हमने पढ़ा भी है, मतलब पढ़ी तो वैसे मैक्सिमम सारी ही चीजें, कुछ एक प्रश्नों को छोड़कर इसमें देखना, लेकिन हमने नाटक दो कर लिए हैं, इन दोनों में से बताइए ये किस नाटक का कथन है। दो नाटक हम कर चुके हैं अभी फिलहाल, इन्हें में बताइए।
अंधेर नगरी की।
यस, अंधेर नगरी का यह कथन जो है वो किस पात्र का है?
वो गुरु बोलता है अपने शिष्य
गुरु का।
महंत जी कहते हैं इसको, किसको, किस शिष्य को, जो गो, गोवर्धन होता है उसको कहते हैं, गोवर्धन को कहता है जब वो बोलता है कि भाई तू इस नगरी में क्यों रहना चाहता है जहां पर सब कुछ भी ठीक जान उचित नहीं जान पड़ता, ठीक है, कि सब चीज टके में बिक रही है, ठीक है, तो वो बोलता है कि ऐसी नगरी में नहीं टिकना चाहिए।
गोवर्धन को।
हालांकि वो बोल देता है गुरु को, तो गुरु तो सठिया गया है कि भाई है ना, पता नहीं इनको क्या हो गया है, अब मैं तो ऐसी नगरी में रहूंगा। फिर गुरु जाते जाते उसको ये उपदेश देता है कि तू मेरी बात नहीं मानता है, पीछे पछता सकता है भाई। तो ये भी पाठ्यक्रम में शामिल है। देखिए आपके नाटक बहुत महत्वपूर्ण है। भारतेंदु के नाटकों से प्रश्न आता है जरूर, दो हैं इसके और दोनों से प्रश्न पूछते हैं। कई बार इनके जो इसमें अंक हैं उनके नाम पूछते हैं, कई बार जो है इन अंकों की संख्या पूछते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा चंद्रगुप्त भी पाठ्यक्रम में शामिल है, अंधायुग भी पाठ्यक्रम में शामिल नाटक है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर, यह कहानी सोलहवीं शताब्दी के बाद लिखी हुई है और रासों में प्रक्षिप्त हुई है। पद्मावती समय के विषय में यह कथन किसका है? अब पुराना पेपर अगर आपने देखा होगा वहां पर पूछा है पद्मावती समय किसका है, तो यहाँ पर पृथ्वीराज रासो का एक ये भाग है, यानी कि एक सर्ग है ये पद्मावती समय। तो ये बोल रहा है कि ये सोलहवीं शताब्दी के आसपास लिखी हुई थी, किसने माना? यहीं से याद रख लेना था, पद्मावत को सोलहवीं शताब्दी के आसपास में माना है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, और इनका ही ये कथन भी है, ठीक है। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी इन, इनकी जो छोटी सी पुस्तक आती है देखना, हिंदी साहित्य का आदिकाल, उसमें आपको ये चीज मिलेगी, ठीक है। लेकिन इतना डिटेल्ड आपने नहीं पढ़ा होगा, पर याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अरे इन रंगीन पत्थर फूलों से मेरा काम न चलेगा, पंक्ति में मुक्तिबोध का संकेत किस ओर नहीं है। ये जो इनकी पंक्ति है देखना, ये बोल रहा है कि किस ओर संकेत नहीं है। पहले पर है आत्मपरक जड़ीभूत सौंदर्य अभिरुचि का तिरस्कार इन्होंने किया है, ठीक है। मस्तिष्क शिराओं में तनाव पैदा करने का आग्रह है, अभिव्यक्ति के खतरे उठाने का संकल्प है, लेकिन कविता के कमजोर ज्ञानात्मक आधार का स्वीकार इसमें नहीं है। तो यहाँ पर विकल्प नंबर सी जो है वो इसका सही आंसर होना चाहिए। ये कह रहा है कि कविता के कमजोर जो ज्ञानात्मक आधार है वो स्वीकार्य नहीं होगा, ठीक है। तो इस ओर ये संकेत नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ये वाला प्रश्न जो है आपको आई थिंक ये अंधेरे में कविता से ही रखी गई है, मतलब उसी की ये पंक्तियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तो जब हम इसकी व्याख्या करेंगे तब आपको ये ज्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा। अगला प्रश्न मिलान के लिए आया है, देखना यहाँ पर एक तरफ पत्रिकाएं दी हैं और दूसरी तरफ जो है कहानियां दी गई हैं। और यहाँ पर भी आप देखेंगे जितने भी ये जो आपकी कहानियां हैं ये आपकी सारी की सारी क्या है, पाठ्यक्रम में शामिल है। परिंदे किसकी कहानी है? निर्मल वर्मा की, ठीक है, इसको याद रखिएगा। सिक्का बदल गया, ये कृष्णा सोबती की, बड़ी महत्वपूर्ण है ये कहानी, ठीक है। इससे तो हमें अभी प्रश्न करने भी हैं, देखना। कोसी का घटवार ये हमने कर लिया था, शेखर जोशी की है। और लास्ट में अपना अपना भाग्य जैनेन्द्र, ठीक है। तो विशाल भारत में कौन सी रही, इसमें आपको याद रख लेना है अपना अपना भाग्य जो है ये क्या थी, विशाल भारत में है, ठीक है। कल्पना में कोसी का घटवार, ये भी याद रखिएगा। कल्पना में कौन छपी, कोसी का घटवार। प्रतीक में कौन सी रही, प्रतीक में आ जाएगी आपकी सिक्का बदल गया, ठीक है। बताई हुई है देखना। वैसे ये जब जब हम इनको पढ़, हमने इनको पढ़ा इन कहानियों को, तो उसमें ये चीजें आपको साथ में देखनी है, ठीक है। हंस में जो है आपकी परिंदे आ जाएगी, तो डी के साथ विकल्प नंबर एक हो जाएगा। हंस जो है वो किस कहानी को प्रकाशित करने वाली पत्रिका रही, ये रहेगी परिंदे, ठीक है। याद रखिएगा इनको, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और परिंदे से ही नई कहानी की शुरुआत भी मानी जाती है, ठीक है। नई कहानी आंदोलन में तीन नाम थे, राजेंद्र यादव एंड मोहन राकेश और कमलेश्वर, उनको भी याद रखना है। वो भी कई बार पूछते हैं देखना कि लेखक त्रयी में कौन से तीन शामिल थे और कौन से तीन जो है वो शामिल नहीं थे, ऐसे करके भी आपको प्रश्न आ सकता है। देखिए यहाँ पर ये वाला प्रश्न भी साधारण सा प्रश्न है, और जब भी हम हिंदी कहानियों के बारे में शुरुआती आप कहानियों में देखेंगे तो हमने देखा था कि कौन सी कहानी किस पत्रिका में संकलित है या प्रकाशित है, तो उसको आप एक बार जरूर देखिए, ठीक है। ये प्रश्न भी काम का है, तो आपको यहाँ पर भी अपने पाठ्यक्रम पर ही अडिग रहना था, इधर उधर नहीं जाना था। कहानियां भी लगभग वही हैं जो आपको बोली गई थी।
फिर भाषा से संबंधित एक और प्रश्न है, ब्रज भाषा की उपबोलियों का संगत वर्ग बोल रहा है ये। बुक्सा, जादवटी, डांगी। जादवटी यानी यादववाटी, यादव और जादव एक ही बात है ना। बुक्सा, जादवटी और डांगी, ये किसकी थी? ये थी ब्रजभाषा की, और ये भी पांडे वाली किताब में ही है, ये प्रश्न और कहीं नहीं है, ठीक है, वहीं से देखिए इसको। आगे ये क्या कह रहे हैं इसके बाद देखिए, जाटू और चमरुआ हरियाणवी, यानी कि आपकी जो बांगरू है, ठीक है, जाटू, चमरुआ, देशवाली इसकी अन्य बोली है, ठीक है, अन्य नाम है इस बोली का, ठीक है, और उपबोलियां इसकी जाटू और चमरुआ है। जोलहा, गहोरा, जूडर, ये किसकी है? ये अवधि की क्या है? अवधि की उपबोलियां हैं, ठीक है, ये याद रख लेना। देखिए, जबकि कौशली और बैसवाड़ी ये अवधि के अन्य नाम हैं। गलत तो नहीं बता दिया मैंने कुछ इसमें? ठीक बताया या कुछ अलग है? ठीक है ना, यही है,
Yes sir.
ओके। तो ये भी आसान सा था, देखिए पीजीटी में पढ़ा है आपने, ये एलटी में भी पढ़ते हैं इस चीज को, तो यहाँ से तो ऐसा ही प्रश्न आता है और ये आएगा जरूर यहाँ से प्रश्न। निम्नलिखित कथनों पर फिर से बोला गया है विचार कीजिए। तो यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं देखना कि जो आपके पास पहले पहल क्या बोला गया कि जो प्रिय प्रवास है इसका कथानक श्री कृष्ण के मथुरा गमन के वृतांत पर आधारित है। बिल्कुल सही बात है, मथुरा गमन पर आधारित है इसका वृतांत देखना। इसमें सत्रह सर्ग हैं, ये बात भी इसमें आपको क्या याद रख लेनी है, बिल्कुल सही है, सत्रह सर्ग हैं इसमें। इसके बाद ये क्या कह रहे हैं, श्री कृष्ण के प्रिय प्रवास, श्री कृष्ण को प्रिय प्रवास में भगवान माना गया है, ठीक है, तो ये भगवान मानने की बात इसमें नहीं है, ठीक है, इसको याद रखिए। फिर इसके बाद प्रिय प्रवास के रचनाकार हरिऔध हैं, ये आप सब लोग जानते हैं, ये बिल्कुल सही बात थी। प्रिय प्रवास ग्रंथ के कथानक के संदर्भ में यह कथन, कौन सा कथन जो है वो सही है, तो यहाँ पर आपको अब देख लेना है एक दो और चार कहाँ पर है, ठीक है, तो यहाँ पर एक दो और चार, तो चार ही देखना था आपने कि हरिऔध कहाँ है इसके रचनाकार, यहाँ तो चार है ही नहीं, यहाँ भी चार है ही नहीं, तो ये चला जाने थे। फिर आपके पास बचे एक दो और, तो एक में बिल्कुल सही बात है मथुरा गमन तक है इसमें वृतांत, ठीक है, तो यहाँ पर एक नहीं है तो ये निकल गया आपका, ठीक है, ऐसे करके आप इसको एलिमिनेट करके देख सकते थे। तो बिल्कुल आसान सा प्रश्न है, ये भी आप पीजीटी की क्लासेस के लिए पढ़ते हैं। प्रेम की पीर या इश्क का दर्द इनके एक एक वाक्य में, ये तो बहुत ही आसान सा था। आलम, आलम को इसने क्या कहा था, प्रेमोन्मत्त कवि कहा था, ये भी आपने पीजीटी में पढ़ा है, नहीं पढ़ा होगा तो बताना, ठीक है। ये चीजें आपने पीजीटी के लिए पढ़ी हुई हैं, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ी हैं। कौन उसमें प्रेमोन्मत्त कवि है, कौन सच्ची उमंग का कवि है, कौन साक्षात रस मूर्ति है, ठीक है, और कौन जो है आपका ये प्रेमोन्मत्त, रसोन्मत्त, साक्षात रसमूर्ति, प्रेम की पीर का कवि, ये चीजें ये उसमें आई हुई हैं सारी, है ना। तो प्रेम की पीर, इश्क का दर्द, शुक्ल का कथन है, देखना ये याद रखिए, है ना। ये भी आपको पांडे या कोई भी बुक देखेंगे तो आसान सा क्वेश्चन था, मतलब कहने का मतलब ये है। अगला प्रश्न है अट्ठाईसवां, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने कामायनी को रहस्यवाद का पहला महाकाव्य माना है। ये भी आपको पीजीटी की क्लास में लिखवाया था, अगर आपको ध्यान होगा पुराने पेपर क्या मतलब पुराने लेक्चर्स देखेंगे तो उसमें भी ये चीज मिल जाएगी आपको। तो पहला कथन तो बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर गलत वाला तो ये पहले ही निकल गया, कथन एक गलत जहां पर लिखा हुआ है वो आपका निकल गया। डॉक्टर नगेंद्र ने कामायनी को आधुनिक सभ्यता का प्रतिनिधि महाकाव्य बिल्कुल भी नहीं कहा। इसने क्या कहा था? इसने कामायनी को बोला कि ये मानव चेतना का रसात्मक इतिहास नहीं, मानव चेतना का विकास कहा था इसने, ठीक है, मानव चेतना का विकास, ठीक है। और जो नंद दुलारे वाजपेयी थी उसने रसात्मक महाकाव्य कहा था, रसात्मक महाकाव्य। और ये बात जो किसने कही थी, जो यहां लिखी है आधुनिक सभ्यता का प्रतिनिधि, ये बोला था नामवर सिंह ने। देखना ये सारी चीजें लिखवाई हुई हैं, लिखवाई नहीं होंगी तो आप कह सकते हैं सारा का सारा इसको लिखवाया है आपको ये, तो इसको भी याद रखिए। तो अट्ठाईसवें प्रश्न का क्या हो जाएगा, एक सही दो गलत। तो यहाँ पर दूसरे को सही बोला गया है तो ये अपने आप में गलत हो गया, ठीक है। तो दोनों क्या है, सही है। अच्छा ये वाला होगा बी, एक कथन सही है, कहाँ है दोनों सही, अच्छा ये है, नहीं गड़बड़ हो गया कुछ, ए सही और बी गलत, मतलब एक सही दो गलत, कहाँ है, बी में, ठीक है,
बी में सर।
ओके। कविता एवं कवियों को सुमेलित करने को बोला गया है अब आपको, अब इनको देखते हैं। अच्छा जी, इसमें देखिए, इसमें एक गलती यहाँ पर लिखी हुई है, सबसे लास्ट वाला देखिए, हवाएं चुप नहीं है, हवाएं चुप नहीं रहती वेणुगोपाल, <laughs> मतलब डी के साथ कौन आ जाना था, एक आ जाना था, डी के साथ एक यहाँ पर है और ये निकल गया। वैसे अपनी केवल धार अरुण कमल, ये मैं हमेशा बताता हूँ इसको समकालीन कविता में कि बाकी चीजें पढ़े ना पढ़े इसको पढ़ना, लीलाधर जगूड़ी को जरूर पढ़ना। तो लीलाधर जगूड़ी की थी अपनी इस यात्रा में, ठीक है, ऐसे करके इसको याद रखिएगा। बाकी आसान प्रश्न है ये भी, यानी कि यहाँ पर कहने का मतलब क्या है देखना कि जो समकालीन रचनाकार हैं उनसे आपको प्रश्न आया हुआ है, ठीक है। आपको बात बताई थी ना कि 2000 तक के रचनाकार पढ़ने हैं, ठीक है। तो नवगीत विधा जो समकालीन काव्य है उसको आप एक बार देखिए, लीलाधर जगूड़ी को, अरुण कमल को, है ना, आलोक धनवा और वेणुगोपाल बहुत ही नए नाम है, देखना, इनको आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन को भी, मुक्तिबोध की कविता का कौन सा पात्र जो है विश्व चेतस है, तो इसमें तो बताने की बात ही नहीं थी, ये था ब्रह्म राक्षस, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर कौन सा कहानीकार दलित कहानीकार है, मतलब सामान्य सा प्रश्न है, पहचान वाले प्रश्न आपको एलटी टेट से लेकर के यूजीसी नेट हमेशा मैं बताता रहता था कि भाई इस तरीके के प्रश्न आपको डेफिनेटली आते हैं, देखना दलित से आपको जरूर प्रश्न आएगा, दलित उपन्यासकार, दलित कहानीकार, दलित लेखक, है ना। तो ओम प्रकाश वाल्मीकि, बड़ा ही महत्वपूर्ण नाम है देखना ये ओम प्रकाश वाल्मीकि का, इसको आपको याद रख लेना है। ये क्या रहे हैं आपके? दलित लेखक रहे हैं, ठीक है। शिवराज सिंह बेचैन भी दलित लेखक हैं और केदारनाथ मीणा भी दलित लेखक माने जाते हैं, जबकि मृदुला गर्ग जो है वो दलित नहीं रही, ठीक है। इसलिए यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, विकल्प नंबर जो एक दो तीन है ये आपके सही हो जाएंगे, ठीक है। इनको याद रखिए, बस कुछ भी नहीं करना था आपको, दलित लेखकों के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। ओम प्रकाश वाल्मीकि की सलाम शीर्षक से बहुत महत्वपूर्ण रचना रही है देखना, जो इसने इनके ऊपर लिखी थी, दलित साहित्य के ऊपर इनका काव्य कहानी संग्रह रहा है, ठीक है, दलितों के ऊपर मतलब। बाकी शिवराज सिंह बेचैन ने भी लिखी थी चमार की चाय, और ये कहानी इसकी महत्वपूर्ण है। केदारनाथ मीणा की रहेगी आदिवासी, ठीक है, याद रखना है इसको, है ना। चलिए आगे देखते हैं। हिंदी में रीति ग्रंथों की अविरल और अखंडित परंपरा का प्रवाह केशव की कवि प्रिया के प्राय पचास वर्ष पीछे चला और वह भी एक भिन्न भिन्न आदर्श लेकर। ये बात भी हमने पढ़ी हुई है देखना। ये किसने कही है? ये कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। रीतिकाल की भूमिका में नहीं, मतलब रीतिकाल का जो प्रकरण एक है उसमें ये कहते हैं, या सामान्य परिचय वाले प्रकरण में इन्होंने ये बात कही है। तो ये शुक्ल का कथन है। नाटकों को उनके अंकों के साथ सुमेलित करने को यहाँ पर बोला गया है। चलिए तो अब हम देखते हैं कि नाटकों के अंक जो है वो कितने हैं। सूची एक को सूची दो से मिलाने को बोला गया है। देखिए आषाढ़ का एक दिन, तो यहाँ पर जो सबसे इजी था वो था अंधायुग। अंधायुग में कितने हैं? पांच हैं। भारत दुर्दशा में कितने हैं? छह हैं, ये हमने पढ़े हुए हैं देखना। इसके अलावा बाकी भी हैं। चंद्रगुप्त में चार हैं, इसको याद रखने के लिए च से चंद्रगुप्त, च से चार, आषाढ़ का एक दिन तीन, दैट्स इट. बस ऐसे करके इसको याद रख लीजिए, आपको इजीली पता होना चाहिए। और ये भी आपके पाठ्यक्रम में शामिल ही है। और देखिए कोई भी एक्स्ट्रा प्रश्न, मतलब इतना ज्यादा दिमाग पे जोर लगाने वाला प्रश्न नहीं है ये मिलान वाले, ये बस आपको बिल्कुल साधारण से प्रश्न पूछे गए हैं कि आपको पाठ्यक्रम को खोलना है, उसको देखना है, कहानी, उपन्यास, नाटक को पहले तो यही पढ़ना है कि उसमें अध्याय कितने हैं, या उसमें अंक कितने हैं, या उसमें खंड कितने हैं, या अध्यायों को क्या नाम दिया गया है। जैसे हमने लास्ट क्लास में भी पढ़ा था बाणभट्ट की आत्मकथा में अध्यायों को उच्छ्वास बोला गया है, ठीक है। तो वैसे करके आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न पढ़ते हैं। इसके बाद है आचार्य दंडी ने काव्यादर्श नामक ग्रंथ में अपभ्रंश के लिए किस शब्द का प्रयोग किया है। तो ये वाला प्रश्न जो है ये भी हम पीजीटी से ही पढ़ते आ रहे हैं देखना। तो दंडी ने इसको अभीर कहा था, ठीक है, ये याद रख लेना। और दंडी की जो रचना है वो यहाँ पर ऑलरेडी आपको दे दी गई है देखना कि इनकी रचना का नाम क्या है। तो इनकी रचना का जो नाम था ये रहेगा आपका काव्यादर्श, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण कृति है देखना इनकी काव्यादर्श। और इसमें इन्होंने क्या बात कही है ये बात आपको ध्यान में रख लेनी है। काव्यादर्श जो दंडी का समय भी कई बार पूछते हैं देखना, ये सातवीं शती के आसपास जो है वो विद्यमान रहे हैं, ठीक है। तो इन्होंने इसके लिए क्या कहा, अभीर आदि कहा है, ठीक है। तो आप इसको लिखेंगे अभिरादि गिरथ काव्येश, काव्येश नहीं, श आधा ही आएगा। फिर उसके बाद है वपभ्रंश, काव्येश अपभ्रंश, पभ्रंश, ठीक है, काव्येश अपभ्रंश इति स्मृता, ये इनका पूरा कथन है, इति स्मृता, ये इनका कथन हो जाएगा। तो यहीं से याद रख लेना है कि इन्होंने अभिरादि को ही इसका अर्थ माना है, ठीक है। किसका? आचार्य दंडी का। जन्मकाल के अनुसार उपन्यासकारों का सही क्रम क्या है? तो यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी, इनका जन्म वर्ष क्या था? हजारी प्रसाद द्विवेदी का 1907, यशपाल का 1903, भीष्म साहनी 1915, अमृतलाल नागर 1916। यानी कि पहले पहल आएंगे यशपाल, यशपाल है दूसरे नंबर पर, यहाँ भी है, यहाँ भी है। दूसरे नंबर पर कौन आएगा? हजारी प्रसाद द्विवेदी, दूसरे नंबर पर तीन, दूसरे नंबर पर एक, सॉरी मतलब बी के साथ आना चाहिए, दूसरे नंबर पर ए, ठीक है, दो एक तीन चार, हाँ ठीक है, दो, हाँ ठीक है, ऐसे आएगा, दो एक तीन चार। हजारी प्रसाद द्विवेदी 1907, यशपाल 1903, भीष्म साहनी 1915, अमृतलाल नागर 1916। तो मतलब जो प्रमुख नाम है, देखिए ये सारे के सारे उपन्यासकार ही हैं, हमारे पाठ्यक्रम में ही शामिल हैं, है ना, कहीं बाहर से नहीं पूछे हैं, बस इनको डेट वाइज याद रखना है आपको, और इनके उपन्यासों को भी डेट वाइज याद रखना है जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है। ये बात मैंने कल वाली क्लास में भी कही थी और हमेशा कहता भी रहता हूं कि भाई इनको याद रखिएगा। इसके बाद देखिए सरदार पूर्ण सिंह के चर्चित निबंध मजदूरी और प्रेम के उपशीर्षक का सही क्रम क्या है, इसको याद रखने की एक ट्रिक है, उसको लिख लीजिए, फिर आप इसको खुद कर कर लीजिएगा। क्या ट्रिक है? हल चलाकर गडरिये ने, हल चलाकर गडरिये ने मजदूरी की कला सीखी, मजदूरी की कला सीखी और फकीर बनकर समाज में नए, समाज में नए आदर्श स्थापित किए। ये सिंपल सी ट्रिक है, इसको याद रखने की। देखना, अब अगर आपको पता होगा तो आप इसको ठीक कर पाएंगे, अगर नहीं होगा पता तो फिर आप इसको गलत ही करेंगे, ठीक है। अब इसको कैसे करेंगे देखना, यहां पर देखिए, हल चलाकर, यानी कि इसका जो पहला वाला भाग हैं, टोटल इसमें कितने भाग हैं? सात भाग हैं। देखना, याद रखना कि कितने उपशीर्षक हैं मजदूरी और प्रेम के, सात भाग। तो सबसे पहले है हल चलाने वाले का जीवन, पहले नंबर पर आएगा ये वाला, ठीक है। दूसरे नंबर पर है गडरिये का जीवन, तो यहां पर गडरिया आ गया देखिए दूसरे नंबर पर, ठीक है। गडरिये का जीवन इसमें था ही नहीं विकल्प में। फिर तीसरे नंबर पर है मजदूर की मजदूरी, यहां पर देखिए मजदूरी आ गया ना, तो ये आपका तीसरे नंबर पर होगा मजदूर की मजदूरी, ये नहीं था आपको। फिर उसके बाद था कला, तो ये है मजदूर की कला, यहां पर आया देखिए, तो मजदूर की कला जो है आपके पास ये है चौथा, ठीक है। पहला था हल चलाने वाला, चौथा था आपका मजदूर की कला, पांचवा था मजदूर की फकीरी, ये है आपका पांचवा, ठीक है, मजदूर की फकीरी। तो यहां पर कला सीखी, ठीक है, और फकीर से याद रख लेना फकीरी, ये हो गया चौथा, ये हो गया पांचवा, ठीक है। समाज से याद रख लेना आपको कि समाज का पालन करने वाली दूध की धारा, समाज से क्या नाम था? समाज का पालन करने वाली दूध की धारा, ये है इनका छठा भाग, समाज का पालन करने वाली दूध की धारा। समझ में आ गई बात? तो इसको याद रखिए, ओके हो गया है ना। तो ये हो गया छठा भाग इसका। अब लास्ट में क्या था? नए आदर्श। नए आदर्श से याद क्या रख लेना है? पश्चिमी सभ्यता के नए आदर्श, सॉरी पश्चिमी सभ्यता का नया आदर्श, ठीक है, के नहीं है, पश्चिमी सभ्यता का नया आदर्श है वैसे वो, लेकिन इसको आप यहां से याद रख सकते हैं और ये इसका सातवां भाग हो जाएगा। इजी है या मुश्किल है? टफ तो नहीं लग रहा है किसी को? टफ नहीं होना चाहिए अब, है ना। तो बस इसको एक बार देखिए, आपका काम यहां से आसानी से निकल जाएगा, ठीक है, ठीक हो गया। अब इसको आप खुद करें, करेंगे कि कौन सा भाग जो है वो इसका पहले आएगा, कौन सा भाग जो है इसका बाद में आएगा, ठीक हो गया। चलिए अगला प्रश्न पढ़ते हैं। आगे वाला प्रश्न क्या था? थक तो नहीं गए? अगर थक जाएंगे तो बताना। यहाँ देखिए पश्चिमी सभ्यता का नया आदर्श था ना, ये सातवां भाग था इसका। थक लगी सीता?
नहीं सर।
हाँ अभी ठीक लग रहा है थोड़ा, अभी भी ज्यादा स्ट्रेस तो नहीं लग रहा है कि नहीं होगा, मतलब आराम से करना, इत्मीनान से करना, आपके पाठ्यक्रम में ही है चीजें, कहीं नहीं है, ठीक है।
ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के आपको आज इसलिए रखा था ताकि आपको थोड़ा सा हौसला बन जाए कि कुछ भी नहीं है, आपको जो है अपने स्ट्रेंथ के ऊपर ही काम करना है, इधर उधर नहीं जाना है। अभी देखिए, अभी हमने अपना पूरा कंप्लीट भी नहीं किया, लेकिन बावजूद इसके जितने भी क्वेश्चन थे कहीं ना कहीं हमने सारे के सारे वो पढ़े हुए हैं, और जो नहीं भी पढ़े हैं वो तो इतना तो आपको सेल्फ भी करना पड़ेगा, है ना। तो ये देखिए आगे क्या बोल रहा है, ये गोदान की मूल समस्या ऋण की समस्या है। ये जो आपका प्रेमचंद और उनका युग लिखी थी रामविलास शर्मा ने, उसमें है ये, ठीक है। किस रचना में है ये? प्रेमचंद और उनका युग नामक कृति में। इसमें ये कहा है कि गोदान की मूल समस्या जो है वो ऋण की समस्या है, ठीक है, याद रखना है, महत्वपूर्ण है ये प्रश्न। अगला है, झूठा सच को अखबारी कतरन किसने कहा है? अखबारी कतरन कहने वाले जो लेखक रहे हैं वो कौन थे, इसको आपने याद रखना है। हालांकि झूठा सच की ये आलोचना के संदर्भ में पंक्तियां, आलोचकों के मत आ, कुछ एक तो मैंने लिखवाए थे, पर इसमें आपको कुछ चीजें जो है वो रह गई थी, इनको आप लिख लीजिए। इसी प्रश्न से ही बन जाएगा देखना आपको कि झूठा सच को अखबारी कतरन किसने कहा था, ठीक है। तो ये बात कही थी रमेश कुंतल मेघ ने, ठीक है, इसने ये बात कही थी, इसके बारे में देखना। जबकि यहाँ पर जो आपके पास नाम आता है देखना, यहाँ पर इसका कुंवर नारायण का, कुंवर नारायण क्या कहते हैं इसके बारे में, कवि दृष्टि का अभाव माना, ठीक है। ये बोलते हैं कि इस उपन्यास में क्या है, कवि दृष्टि का अभाव, याद रखिएगा, ये बात इसने कही थी, ठीक है, ये याद रखना है आपको। और नहीं, रमेश कुंतल मेघ नहीं होना चाहिए इसका, इसका आंसर क्या होगा, शिव कुमार मिश्र है इसका आंसर, सॉरी इसका आंसर होगा शिव कुमार मिश्र। रमेश कुंतल मेघ ने तो लिखा था कि भाई ये कला की जैसा लिखा गया इतिहास है, कला जैसा लिखा गया इतिहास, ये लिखिए, रमेश कुंतल मेघ ने बोला कला जैसा लिखा गया इतिहास, ठीक है। ये कौन कह रहा है, रमेश कुंतल मेघ कह रहा है। और लास्ट में आता है रामविलास शर्मा। रामविलास शर्मा ने क्या माना, ठीक है, आ, मतलब ये कह रहा है कि झूठा सच को जो उसने सर्वश्रेष्ठ उपन्यास माना है रामविलास शर्मा ने, ठीक है, ये याद रख लेना है। ओके, सर्वश्रेष्ठ उपन्यास रामविलास शर्मा मानता है, किसका, यशपाल का। ओके, चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर उनतालीसवां, कामायनी के संदर्भ में लिखा गया है, देखना कामायनी में आनंदवाद। तो हम सब लोग जानते हैं कि जो आपका ये जयशंकर प्रसाद था उसके ऊपर किस दर्शन का प्रभाव था, शैव दर्शन आनंदवाद का प्रभाव रहा ना। तो बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर देखना यही जो है इसका सही आंसर भी होगा, मतलब सही आंसर नहीं, सॉरी, पहला जो इसमें क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और दूसरे के बारे में ये क्या कह रहे हैं, दूसरा कथन बोलता है कि कामायनी का आनंदवाद पूर्व परिचित और वल्लभाचार्य के आनंद के ढंग का है, बिल्कुल भी नहीं है। तो ये आनंदवाद जो है वो इसके ढंग का नहीं है, ठीक है। वो तो शैव दर्शन आनंदवाद है वल्लभाचार्य के आगे, वल्लभाचार्य तो आपके कौन से हो गए, वैष्णव हो गए, ठीक है। तो इसलिए ये तो कथन गलत हो जाएगा, है ना। याद रखिएगा यहाँ पर विकल्प नंबर ए सही और बी गलत है, ठीक है, ये वाला हो जाएगा इसमें। फिर आता है चालीसवां क्वेश्चन, देखिए भारतेंदु युगीन काव्य के संदर्भ में कौन सा विवरण सही नहीं है। तो इसमें से कौन सा विवरण ऐसा है जो सही नहीं बोला गया। यह युग प्राचीन ब्रजभाषा काव्य और नवीन खड़ी बोली काव्य का मिलन बिंदु रहा है, बिल्कुल सही बात है, है ना। ये तो हम सब लोग जानते हैं कि यहाँ पर क्या रहा कि ये मिलन बिंदु है भाई, किस किस का, प्राचीन काव्य जो आपका ब्रजभाषा और खड़ी बोली, ठीक है। इसमें प्राचीन परंपरा अनुसार रस, अलंकार, नायिका, नायिका भेद आदि से संबंधित रचनाएं लिखी गई हैं, सही बात है। इसमें देशभक्ति, लोकहित, सामाजिक पुनर्निर्माण आदि नवीन विषयों पर भी रचनाएं प्रस्तुत की गई हैं, ये भी सही है, ठीक है। फिर लास्ट में क्या आता है, इस युग में खड़ी बोली की नवीन काव्य शैली का प्राधान्य, नई शैली भले ही थोड़ी बहुत रही लेकिन प्रधानता नहीं थी। तो प्रधानता कहां पर आई खड़ी बोली की, वो तो द्विवेदी युग में जाके आई, इसलिए विकल्प नंबर डी जो है गलत हो जाएगा। बहुत ही आसान प्रश्न था, बशर्ते आपको इसको आसान बनाना था, समझना था इसको और इत्मीनान से इसको पढ़ने की आवश्यकता ही इसमें थी, ठीक है, इसको याद रखिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित कृतियों का उस के जो सही लेखक हैं उनके साथ इसको आपको सुमेलित करना था। यहाँ पर देखिए वैसे निर्मला जैन और देवेंद्र नाथ शर्मा, ये दो नाम जो थोड़े से इंपॉर्टेंट मतलब थे। यहाँ पर पाश्चात्य साहित्य चिंतन ये निर्मला जैन ने लिखा, और जो आपके पास पाश्चात्य काव्यशास्त्र था ये देवेंद्र नाथ शर्मा ने लिखा था। तो एक के साथ सी होना चाहिए और दो के साथ डी जहां पर है, मतलब एक में ही है, ठीक है, यही था इसका, बाकी आपके दो निकल जाने थे। डॉक्टर नगेंद्र ने क्या लिखा, डॉक्टर नगेंद्र ने लिखा था आपका ये पाश्चात्य काव्यशास्त्र की परंपरा, ठीक है, ये वाला, और सत्यदेव चौधरी के लिए बचा फिर आपका लास्ट वाला ऑप्शन, ठीक है, इसको याद रखिए। यानी कि जो आलोचनात्मक कृतियां हैं उनको पूछा गया था, तो ये भी पढ़नी पड़ेगी, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन ही है ये भी, आपको पढ़ना है इनको बस एक बार। फिर आता है प्रकाशन वर्ष के अनुसार जो रामविलास शर्मा रहे हैं इनकी रचनाओं को क्रमानुसार लगाने के लिए कहा गया था, ठीक है। चलिए अब इनकी रचनाओं को आगे हम देखते हैं कि कौन-कौन सी रचनाएं हैं जो रामविलास शर्मा की पूछी गई हैं।
ये आया आपके पास। यहाँ पर सबसे पहले देखिए भाषा और संस्कृति, भाषा साहित्य और संस्कृति, सॉरी, ये है 1949 की, ठीक है। फिर है लोक जीवन और साहित्य, ये था 1955 का। रामविलास शर्मा प्रगतिवादी समीक्षक रहे हैं देखना, और इनकी जो ये आलोचनात्मक पुस्तकें हैं ना, कई बार पूछी जाती हैं, ठीक है, इनको जरूर पढ़ना है आपको, है ना, इनको जरूर देखना है क्योंकि ये महत्वपूर्ण है। फिर विराम चिन्ह आता है इनका, ये भी आप याद रखिए। अच्छा, विराम चिन्ह से पहले इसमें एक और आती है देखना, आ, कौन सी, हम्म, लोक जीवन और साहित्य 1955 में, साहित्य और संस्कृति ये उन्नीस सौ चौवन में, ठीक है। फिर आएगा विराम चिन्ह, विराम चिन्ह था ये उन्नीस सौ पचासी में, ये, ये वैसे आखिरी, आखिरी मतलब लास्ट जैसे में लिखा गया था ये, है ना, इसको याद रखिएगा। तो इस तरीके से हम देखेंगे, सबसे पहले आएगा भाषा साहित्य और संस्कृति, यानी कि एक नंबर पहले ही है। फिर उसके बाद आएगा साहित्य और संस्कृति दूसरे नंबर पर, एक चार, एक चार कहां पर है, एक चार है कहीं नहीं है, कुछ गड़बड़ कर दिया इसमें क्या, कुछ तो हुआ, कुछ तो गड़बड़ हुआ।
सर एक और तीन होगा।
हाँ, एक तीन होगा,
हाँ जी सर।
एक तीन भी नहीं है, एक तीन भी इसमें।
दूसरी ऑप्शन। हाँ सर, एक तीन नहीं है इसमें।
चलिए इसको देखना आपने एक बार, है ना, ये कुछ गड़बड़ लग रहा है मुझे, इसको देखिए आप, कहीं मैंने ये डेट्स गलत तो नहीं लिखी हैं, या अगर डेट्स गलत हैं तो फिर आप एक बार इसको देखिएगा, है ना, इस प्रश्न को एक बार देखना। अगला प्रश्न हम देखते हैं, इनका सा अर्थ सौष्ठव और नवोन्मेष बिरले ही कवियों में मिलता है, रीतिकालीन कवियों में बड़े ही प्रगल्भ और प्रतिभा संपन्न कवि थे। यहाँ पर पहली चीज तो ये याद रख लेनी है आपको कि ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन रहा है। अब जो शुक्ल है वो किसके संदर्भ में जो है ये वाला जो कथन कहते हैं, ठीक है, तो इसको भी आप एक बार जरूर देखिए कि यहाँ पर शुक्ल ने ये कथन किसके, चलिए आप बता दीजिए ये कथन किसके बारे में है, है किसी को पता? जो आपका इनका सा अर्थसौष्ठव और नवोन्मेष बिरले कवियों में देखने को मिलता है, ये किसके बारे में कहा गया है? ये कहा था इन्होंने देव कवियों के, देव कवि, देव के बारे में, ठीक है।
बी।
तो देखिए यहाँ पर शुक्ल का इतिहास फिर से पढ़ना पड़ेगा, मतलब एक बार आपने देखा फिर से पढ़िए। और ऐसा नहीं है कि कोई बेकार के कवि आपको है, बिहारी देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट कवि है देखना इसमें। बिहारी के बाद आप दूसरा देखेंगे भूषण, भूषण भी बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है देखना, इसको भी पूछा जाता है।
ठीक है, मतलब इससे प्रश्न बनते हैं। इसके लिए तो इसने हिंदू जाति के प्रतिनिधि का भी कहा था, वो तो आप सब लोग जानते ही हैं, है ना। लेकिन इसके साथ साथ आपको याद रखना है कि जो मतीराम है, हालांकि मतीराम के बारे में कोई खास बात इन्होंने नहीं कही है, लेकिन फिर भी कभी कभार पूछा जाए तो वो हो सकता था। मतीराम की तरफ तो जाना ही नहीं था, जो बड़े लेखक हैं उनकी तरफ ही पूछा जाता है इस तरीके के प्रश्न। अगला प्रश्न है, यहाँ पर एक कथन रखा गया है। देखिए इस बार कथन और जो कथन वाले प्रश्न पूछे थे ना वो भी ऐसे पूछे थे। इसमें इनको इस, इन्होंने स्थापना और तर्क नाम नहीं दिया, इसने सिर्फ दो कथन दे दिए, फिर बोला कि कौन सा सही है कौन सा गलत है, यानी कि इनको भी डायरेक्ट क्वेश्चन बनाने की कोशिश इसमें रही है। अब यहाँ पर ये क्या कह रहा है कि हर युग में शिष्ट समुदाय के लोक भाषा, समुदाय को लोक भाषा का सहारा लेकर अपनी काव्य परंपरा में नया जीवन डालना पड़ता है। ठीक है, तो ये बात सही है। ठीक है, दूसरा है क्योंकि पंडितों की काव्य भाषा स्थिर होकर लोक भाषा से दूर पड़ जाती है। पंडितों की काव्य भाषा स्थिर होकर क्या है, लोक भाषा से दूर पड़ जाती है और जनता पर प्रभाव डालने की उसकी क्षमता क्षीण हो लगती, होने लगती है। तो ये भाषा के संदर्भ में जब हम शुरुआत में पढ़ रहे थे तो ये चीजें वहां पर हमने जानी थी कि भाषा जो है वो आपकी आ, मतलब पंडितों की काव्य भाषा जो है वो मतलब स्थिर होकर लोक भाषा से वो दूर ही रहती है कि अगर आप उसको ही देखेंगे। इसका जीता जागता उदाहरण है आपका जो वैदिक कालीन भाषा रही, ठीक है, और जनता पर प्रभाव उसका नहीं पड़ता क्योंकि वो समझ ही नहीं आएगी उनको, ठीक है, तो वो अपने प्रकार अपनी अलग भाषा ही क्या करते हैं, प्रयोग में लाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर दोनों ही कथन इसमें क्या है, सही हो जाएंगे, इसको आप याद रखिए। ओके, चलिए आज का हम आखिरी प्रश्न करेंगे, इसके बाद हम आगे के 45 जो है वो अगले भाग के लिए रखते हैं क्योंकि अभी समय हो चला है। आगे कहते हैं कि भारतेंदु के बारे में प्रश्न पूछा गया है, देखना भारतेंदु हरिश्चंद्र से। तो इसमें लिखा है कि भारतेंदु जिस प्रकार वर्तमान गद्य भाषा के स्वरूप के प्रतिष्ठापक थे, उसी प्रकार वर्तमान साहित्य परंपरा के प्रवर्तक भी थे। यह कथन किसका है? तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही कहा है। तो शुक्ल ने बहुत सारे कथन कहे हुए हैं, देखना यहां तक आपको ये प्रश्न याद रखने थे। इसके अलावा बाकी जो 45 क्वेश्चन बनते हैं उनको हम देखेंगे अगले भाग में। I hope आप सब लोगों ने एंजॉय किया होगा और आपको ये ज्यादा मुश्किल नहीं लगा होगा।